नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। आज की जो अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, नौकरी की लेकर आया हूँ। एम्स आप लोग जानते हैं भारत का सबसे बड़ा एक हॉस्पिटल, इसकी मल्टीपल ब्रांच हैं मल्टीपल स्टेट्स में, आप लोग इसके बारे में भली भांति जानते हैं। रायपुर की तरफ से वैकेंसी आप लोगों के लिए आई है। पहली क्लियर कर दूं, इसमें सिर्फ दो ITI की ट्रेड को मौका दिया है और इसमें एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट भी आप लोगों को पड़ेगी। किसी में दो साल की है, किसी में पाँच साल की है। मैं यही बोलूँगा कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, इस वीडियो को यहीं स्किप करके अपना समय आप किसी और इम्पोर्टेंट चीज़ में लगा सकते हैं। वैकेंसी आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों के सामने है, साढ़े तीन सौ के आसपास है टोटल, बट पोस्ट वाइज इन्होंने जो है डिफ़र किया हुआ है प्रोफाइल को। यहाँ पर आप लोगों के सामने मल्टीपल आप लोगों को प्रोफाइल दिख जाएगी, जिसमें इलेक्ट्रीशियन और वायरमैन की भी पोस्ट है और साथ में R N A C की भी। एक चीज़ और, जो ये वायरमैन है, इसमें वायरमैन वाले बच्चे अप्लाई नहीं कर पाएंगे, सिर्फ इलेक्ट्रीशियन के बच्चे अप्लाई कर पाएंगे। इन्होंने नाम वायरमैन रखा हुआ है। नोटिफिकेशन में यही चीज़ गिवन है, इसी वजह से मैंने आपको ये इन्फॉर्मेशन दे दी है। तीन सौ अट्ठावन के आसपास टोटल आप लोगों के लिए पोस्ट है। अगर मैं आगे बढ़ूँ तो यहाँ पर इसका जो फॉर्म है स्टार्ट हो चुका है और उन्नीस सात दो हज़ार तेईस तक आप लोग इसका फॉर्म फिल कर पाएंगे। कुछ बच्चों ने रिक्वेस्ट किया था कि सर जी हमारे पास एक्सपीरियंस है, प्लीज़ गाइड कीजिए हमें, क्या जो एम्स की वैकेंसी है उसमें हम लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं, नहीं फिल कर सकते। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ये आप लोगों का पैटर्न है एग्ज़ाम का जो आप लोगों का दिया हुआ है इन्होंने, और बाकी इस पर इतना फोकस नहीं करूँगा क्योंकि पहले मुझे पता चलना चाहिए कि कौन एलिजिबल है कौन नहीं है, क्योंकि यही पता नहीं चलेगा तो आगे की चीज़ें बताना यहाँ पर जो है वेस्ट ऑफ टाइम है। ये कुछ सेंटर हैं, बारह सेंटर दिए हुए हैं जहाँ पर आप लोगों के एग्ज़ाम होंगे जो सीबीटी बेस पर होंगे। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर जो रिलैक्सेशन आप लोगों को मिलता है एज में, वो आप लोगों को मिलेगा ही मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अठारह साल मिनिमम एज है, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखना। तो यहाँ पर आप लोगों की फ़ीस है, फ़ीस ज़्यादा है, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए नौ सौ रुपये है और सौ रुपये प्रोसेसिंग फ़ी है, तो टोटल हज़ार रुपये आप लोगों के लग जाएंगे। S C S T P W D female ex serviceman के लिए कोई भी पैसा आप लोगों का नहीं लग, लगने वाला है एप्लीकेशन फ़ी के तौर पे, लेकिन प्रोसेसिंग फ़ी सौ रुपये इन्होंने रखी हुई है इस कैटेगरी के लिए। आगे बढ़ते हैं, आगे ये फॉर्म फिलिंग का थोड़ा क्राइटेरिया इन्होंने दे रखा है और ये क्वालिफिकेशन है, जैसे ट्यूटर क्लिनिकल इंस्ट्रक्टर है, सीनियर नर्सिंग ऑफिसर है, सीनियर हिंदी ऑफिसर है, डाइटिशियन है, लाइब्रेरियन है, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट है, स्टोर कीपर है। अब देखो हॉस्पिटल की नौकरी है तो इसी तरीके की यहाँ पर पोस्ट निकाली जाती है, बट आप लोग जानते हैं हॉस्पिटल में टेक्नीशियन की भी ज़रूरत होती है, तो इसी वजह से इन्होंने इलेक्ट्रिशियन और R N A C की भी रिक्रूटमेंट निकाली है। वैकेंसी अच्छी है, परमानेंट नौकरी है और मैं रिकमेंड करूंगा अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म ज़रूर डालें इसका, सो that आप लोगों को यहाँ पर जो है मौका मिले इसकी नौकरी का यहाँ पर एग्ज़ाम देने का। तो यहाँ से ITI की पोस्ट है जिसमें दसवीं पास मांगा है, साथ में ITI डिप्लोमा यानी ITI मांगा है इलेक्ट्रिशियन ट्रेड में, इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजरी सर्टिफिकेट साथ में मांगा है और उसके बाद प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस पाँच साल का है जो आप लोगों का आप लोग पढ़ सकते हैं। उसके बाद ये R N A C की पोस्ट है, मुझे पता है इसमें बच्चे अप्लाई कर पाएंगे क्योंकि इसमें दो साल का एक्सपीरियंस है मिनिमम, और आपने प्राइवेट से एक्सपीरियंस लिया हो, गवर्नमेंट से लिया हो, चल जाएगा आप लोगों का, लेकिन आप लोगों के पास रिलीवेंट जो सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए, बिना उसके काम नहीं चल पाएगा। एज अठारह से चालीस है तो एज का भी कोई यहाँ पे इशू नहीं होने वाला है। उसके बाद स्टोर कीपर की भी पोस्ट के लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएशन चाहिए, ग्रेजुएशन और वन ईयर का एक्सपीरियंस हैंडलिंग स्टोर्स, प्राइवेट हो गवर्नमेंट हो चल जाएगा, और ये एक्सपीरियंस डिज़ायरेबल है, ये कंपलसरी नहीं है। एज जो लिमिट है वो तीस साल है मैक्सिमम, मिनिमम अट्ठारह। वायरमैन, वायरमैन में आप लोगों का टेंथ पास चाहिए, ITI चाहिए आप लोगों को इलेक्ट्रिशियन ट्रेड में, electrical workman certificate of competency ये होना चाहिए और साथ में पाँच साल का एक्सपीरियंस। इसी वजह से R N A C को मैंने बोला उसमें दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए, तो उसमें संभावना है कि ज़्यादा बच्चे अप्लाई कर सके, क्योंकि बहुत स्टूडेंट हैं जो मल्टीपल जगहों पर काम करते हैं, वो प्राइवेट विभाग में है और ऐसी नौकरी की तलाश में थे, तो उसमें आप लोग अप्लाई कर लेना। इसके बाद ये कुछ अदर इन्फॉर्मेशन दे रखी है सिलेबस से रिलेटेड, तो इसे आप लोग देख लेना। मेरे पास जितनी इन्फॉर्मेशन थी इससे रिलेटेड मैंने आप लोगों को दे दी है, ज़्यादा कुछ नहीं था इसमें बताने के लिए, इसी वजह से आप लोगों को जो है जितनी इन्फॉर्मेशन दी है वो इनफ है। ये इसका लिंक है ऑफिशियल, इसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दूंगा, यहाँ पर से आप लोग एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर पाएंगे। ये रहा इसका एडवर्टाइजमेंट, और यहाँ से नीचे बढ़ेंगे तो आप लोगों को फॉर्म अप्लाई करने का ऑप्शन दिख जाएगा। मैंने अपनी साइड से चीज़ें बता दी हैं, और लेकिन विभाग बहुत अच्छा है, ऑल ओवर इंडिया से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एलिजिबल हैं तो आप लोग अप्लाई करो। बाकी आगे का जो इसका एग्ज़ाम का पैटर्न है क्या है, सिलेबस क्या है, वो सारी चीज़ें आप लोगों को दे ही रखी है। अगर आप लोगों को रिक्रूटमेंट में अप्लाई करना है और रिक्वायरमेंट है सिलेबस की तो आप लोग देख लेना। बाकी मैं कोशिश करूँगा, अगर मुझे पता चलेगा कि आप लोग इसके लिए एलिजिबल है तो फिर मैं आगे की इन्फॉर्मेशन दूंगा। बाकी मैंने Telegram का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उसे ज्वाइन कर लेना, सो that आप लोगों को मैं जो है और इन्फॉर्मेशन इसके बारे में दे सकूं और आप एक दूसरे से आपस में बात कर सको। धन्यवाद।